नमस्कार क्लास, मैं मोनू चौधरी और Geography की इस ऑनलाइन जर्नी में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। कक्षा 12 का भूगोल पढ़ते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं और कक्षा 12 के हमारे मानव भूगोल के मूल सिद्धांत जो हमारी पुस्तक है उसका चैप्टर सेवन हम पढ़ रहे हैं। चैप्टर सेवन का लेक्चर सिक्स आज हम देखने वाले हैं और ये जानकर आपको खुशी होगी कि ये जो लेक्चर है इस पूरे चैप्टर का लास्ट लेक्चर है। इसके बाद हम आठ वाला चैप्टर पढ़ेंगे और फिर नौ वाला जो चैप्टर है वो इस साल के सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारा इस बुक का लास्ट चैप्टर है। यानी कि अब दो चैप्टर पढ़ते ही हम 50% यानी 50% हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। इसलिए बैकलॉग ना करके जितना हो सके साथ का साथ में पढ़ने का प्रयास करें। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, चैप्टर सेवन जो है तृतीयक और चतुर्थ क्रियाकलाप जो हमारा चैप्टर है उसमें आज जो बची हुई हमारी चीजें हैं और आसान दिखते हुए भी हार्ड लगती है और हार्ड दिखते हुए भी आसान लगती है, यानी कि कभी तो ऐसा लगता है बहुत आसान है, एक नाम ही तो है, और कभी लगता है कि नहीं यार इसको डिटेल से पढ़ते हैं तो थोड़ी कठिन है। तो समझते हैं ये दोनों चीज़ें क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे कि बाह्यस्त्रोतन क्या है, उसके बाद हम अंकीय विभाजक जो है उसको देखेंगे, और फिर Geography की शब्दावली जो है वो चार पांच शब्द जो है बचे हुए थे उनको भी मैं साथ में लेके आया हूं। तो शुरू करते हैं आज के इस मजेदार चैप्टर को और इस लेक्चर को। चैप्टर को तो पहले ही शुरू हो चुका था, लेक्चर को शुरू कर रहे हैं। किसको शुरू कर रहे हैं? लेक्चर को। बाह्यस्त्रोतन का मतलब क्या है, ध्यान से समझना मेरी बात को। बाह्यस्त्रोतन जो है, बाह्यस्त्रोतन जो है दो फील्ड में काम करता है। किस फील्ड में काम करता है? ये मैंने लिखा बाह्यस्त्रोतन, ये दो फील्ड में काम करेगा। बाह्य स्त्रोतन क्या मतलब है इसका? बाह्यस्त्रोतन जो है उसका सीधा सीधा अर्थ है किसी भी वस्तु को ठेके पर देना। किस पर देना? ठेके पर देना। किस पर देना वस्तु को? ठेके पर। यानी कि ठेका दिया जाता है ना, एक पहले नियमावली नियमावली निकाली जाती है, नियम बनाए जाते हैं कि सभी लोगों से अपने जो आवेदन है वो आमंत्रित किए जाते हैं कि इस चीज का ठेका छोड़ा जाएगा। फिर उस वस्तु का, उस चीज का ठेका छोड़ दिया जाता है। जैसे मैं एक कंस्ट्रक्शन की बात करूं, जैसे एक कॉलोनी में से सड़क निकालनी है हमें, तो गवर्नमेंट कहेगी कि यहाँ सड़क बनाया जाएगा। ये तो हुआ गवर्नमेंट की तरफ से घोषणा।
फिर गवर्नमेंट कहेगी यहाँ की सड़क इतने बजट के द्वारा तैयार की जाएगी, वो क्या है, उस सड़क का बजट। फिर गवर्नमेंट एक निविदा सूचना निकालेगी जिसमें यह कहा जाएगा कि जो भी कंस्ट्रक्शन करने वाले लोग हैं या फिर जो भी ठेकेदार है जो इस सड़क को बना सकते हैं, कम से कम दामों में इसे तैयार कर सकते हैं, वो लोग अपने आवेदन मुझे यानी सरकार को जमा करवाइए। तो सभी लोग जो है अपने आवेदन जमा कराते हैं और फिर सरकार उसको देती है सबसे ज़्यादा तोजब जो सबसे कम पैसों में इस सड़क का निर्माण करने को तैयार हो जाता है। और बाकी आप जानते हैं ठेके कैसे मिला करते हैं, ठीक है। तो ठेके पर दिया जाता है, उससे कहते हैं बाह्यस्त्रोतन। ये क्यों दिया जाता है, इससे क्या होता है, ठेका देना इसलिए दिया जाता है। अब इसमें दक्षता में मुझे तो लगता नहीं है कोई सुधार होता है, लेकिन कि फालतू की कोई टेंशन नहीं रहे, अपने आप काम चलता रहे। दक्षता में सुधार, दक्षता में सुधार का मतलब है जो काम आप करवा रहे हो, जो कंस्ट्रक्शन का काम आप करवाना चाहते हो, जरूरी नहीं है वो काम कंस्ट्रक्शन का भी हो, कोई भी काम हो सकता है। जिस काम को आप करवाना चाह रहे हो वो काम जल्दी हो जाए इसलिए हम ठेके पर देते हैं। उसमें गुणवत्ता नजर आए, उसमें दक्षता नजर आए, गुणवत्ता नजर आए, गुणवत्ता। इसके अलावा जल्दी हो जाए, कैसे हो जाए, जल्दी। तो ये गुण होते हैं बाह्यस्त्रोतन। कुल मिला के ठेका देना है। बाह्यस्त्रोतन कुल मिला के क्या है, ठेका देना है। किसी भी वस्तु को लीज पर, लीज नहीं कह के इसको हम ठेका ही कहेंगे। ठेके का मतलब होता है कि एक टाइम पीरियड दे दिया जाता है, इस टाइम पीरियड में यानी वन मंथ में, टू मंथ में आपको इस काम को कंप्लीट करके सरकार को कंप्लीट सूचना देना है कि ये काम मैंने कंप्लीट कर लिया। अब जरूरी नहीं है कि ठेका हमेशा सरकार ही दे, मैं भी मेरे मकान को अगर बनाना चाहता हूँ तो मैं किसी भी कंस्ट्रक्शन वाले को अपना ठेका दे सकता हूँ कि तुम इस मकान को इतनी मंजिल तक इतने रूम में मुझे बना हुआ चाहिए, जो भी माल वगैरह चाहिए मैं ला के दे दूंगा। एक तो ठेका इस तरह से होता है, तुम्हें सिर्फ काम करना है। एक ठेका इस प्रकार होता है कि तुम सिर्फ जो है अपनी मजदूरी जो है वो बता दो कि टोटल कितना पैसा लगेगा, बाकी सब चीज़ें हम लेके आ जाएंगे। और एक पूरी तरह से उसके अंडर में होता है कि सब कुछ तुम्हें लाना है, तुम्हें देखना है, इतने महीने में कंप्लीट करना है। ये कहलाता है बाह्यस्त्रोतन। क्या कहलाता है, बाह्यस्त्रोतन। अब इसमें एक चीज हम और देखेंगे, बाह्यस्त्रोतन को कभी-कभी अपतरण बोल बोल दिया जाता है। क्या बोल दिया जाता है, अपतरण। अपतरण। अपतरण का मतलब है समुद्र पार। क्या मतलब है इसका, समुद्र पार। यानी कभी भी कोई ठेका, इसको इंग्लिश में एक नाम और है, ऑफ शोरिंग, ऑफ शोरिंग, इसका क्या मतलब है यह भी हम समझेंगे, ठीक है। इसका मतलब है जब कोई ठेका समुद्र के बाहर के लोगों को यानी विदेशियों को, अब जरूरी नहीं है वो समुद्र का अब श्रीलंका और म्यांमार से ही हो, हो सकता है वो पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल जो हमारी स्थलीय सीमा बनाते हैं, क्योंकि हम जानते हैं हमारा जो भारत है वो इस प्रकार है, इस प्रकार। अब यहाँ जितनी भी सीमा लगती है ये वाली, ये स्थलीय सीमा है। कैसी सीमा है? स्थलीय सीमा। कितनी है? 15,200 किलोमीटर। और यहाँ जो सीमा लगती है ये वाली, ये पूरा भारत के चारों तरफ पानी है, इसलिए ये जो सीमा है ये है समुद्री। कैसी है? समुद्री सीमा। और इसमें सात हजार छह सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर का जो दूरी है वो है। अब ये सात हजार छह सौ सोलह पॉइंट सिक्स जो ये पानी वाला क्षेत्र लगता है, इस पानी से इस पार, इस पार हम कोई भी ठेका देते हैं किसी भी कंपनी को जो समुद्र पार है, यानी इस पानी से उस पार है, और वो हमें वस्तु बनाकर जो है हम तक पहुंचाएगी, तो वो जो चीज है वो अपतरण कहलाएगी या ऑफ शोरिंग कहलाएगी। बात आ रही है समझ में? तो इस तरफ कोई देश अगर पढ़ते हैं तो भारत का जो इस प्रकार से बना के दे देते हैं, तो सबसे पहले आता है श्रीलंका, फिर आता है म्यांमार। कौन आता है? म्यांमार, जिसे हम बर्मा कहते हैं। क्या कहते हैं? बर्मा। भारत का हिस्सा था, 1935 में जो है पूरी तरह से अपने आप को डेवलप कर पाया है। तो श्रीलंका और म्यांमार, अब इसका मतलब ये नहीं कि ये भारत से जलीय सीमा बना रहे हैं। कैसी सीमा बना रहे हैं? जलीय सीमा बना रहे हैं। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि सिर्फ जो अपतरण होगा वो इन्हीं से होगा। अपतरण किसी भी देश से किया जा सकता है। जो एक देश जलीय सीमा बना रहा है, म्यांमार जैसे है या फिर श्रीलंका है, इससे आगे भी कोई देश अगर हमसे सीमा बना रहा है जो श्रीलंका से आगे पड़ रहा हो, उससे भी हम क्या कर सकते हैं, अपना जो है अपतरण यानी कि अपशोरिंग कर सकते हैं। तो आपने इस चीज को समझा, इस चीज को देखा कि बाह्यस्त्रोतन तो किसी भी वस्तु का सीधा सीधा ठेका दे देना है, अब ठेका अगर समुद्र के पार दिया जा रहा है तो उसको हम अपतरण कह रहे हैं। बस इतनी सी बात है। अपतरण का दूसरा नाम ऑफ शोरिंग है। आवाज थोड़ी दबी दबी सी हो सकती है, फ्रीज का पानी पीने की वजह से गला पूरी तरह से खराब है, इसलिए जैसे ही तेज बोलता हूं एक खरखराहट सी ज्यादा होने लग जाती है, तो थोड़ी आवाज धीमी भी है, वॉल्यूम बढ़ा ले आप बस। तो ये चीज आपने समझ ली। अब इसको मैं कुछ मिटा देता हूं ताकि हम पॉइंटों को अच्छे से, पॉइंट जो है हमारे उनको अच्छे से समझ सकें। तो ये मैंने आपको सीमा विमा इसलिए बताया है ताकि मतलब हम समझ जाए कि अपतरण समुद्र के पार ही होता है। ठीक है, अब देखिएगा, अब एक एक पॉइंट को हम पढ़ रहे हैं और समझ रहे हैं। बाह्यस्त्रोतन अथवा ठेका देना दक्षता को सुधारने और लागतों को घटाने के लिए किसी बाहरी अभिकरण को काम सौंपना है। बात को समझ में आ रही है क्या कह रहा है ये? बाह्यस्त्रोतन अथवा ठेका देना, ठेका दक्षता को सुधारने के लिए, गुणवत्ता लाने के लिए, ये सब लिखे हुए हैं। ठेके पर देना, दक्षता में सुधार, गुणवत्ता लाना, काम को जल्दी करवाना आदि चीजें होती है। दक्षता को सुधारने और लागतों को घटाने के लिए किसी बाहरी अभिकरण का मतलब है कंपनी या कोई व्यक्ति को काम सौंपना है। क्या सौंपना है? काम सौंपना है। यानी कि सीधा सीधा ज्यादा लाग लपेट नहीं करते हुए बाह्यस्त्रोतन को अगर हम समझें तो ये जो लैंग्वेज है वो तो हम जान ही रहे, लेकिन इसका अर्थ किसी को अपना कार्य ठेके पर देना, और वो इसलिए दिया जा रहा है कि एक अच्छी क्वालिटी भी मिल जाए, क्योंकि ढेर सारे कंस्ट्रक्शन जो है आपके सामने आ जाएंगे, कंस्ट्रक्शन करने वाले लोग जो है, एक अच्छी क्वालिटी मिल जाए, एक अच्छी गुणवत्ता मिल जाए और कम लागत यानी कम पैसों में भी वो काम करने को तैयार हो जाए, वो है बाह्यस्त्रोतन। तो यही समझाना चाह रहा है। जब बाह्यस्त्रोतन में कार्य समुद्र के उस पार यानी समुद्र के पार के स्थानों पर स्थानांतरित कर दिया जाता है तो इसको अपतरण या ऑफशोरिंग कहा जाता है। यानी समुद्र से दूर जब किसी कार्य को छोड़ दिया जाता है या कर दिया जाता है, किसी को वहां ठेके पर दिया जाता है, तो है तो बाह्यस्त्रोतन ही, लेकिन समुद्र के पार है तो कैसा बाह्यस्त्रोतन है? अपतरण या ऑफशोरिंग बाह्यस्त्रोतन है। यद्यपि दोनों अपतरण और बाह्यस्त्रोतन का प्रयोग इकट्ठा किया जाता है, यानी ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो इस चीज को हमने देखा। आगे देखिएगा, जिन व्यापारिक क्रियाकलापों को बाह्यस्त्रोतन किया जाता है उनमें सूचना प्रौद्योगिकी, कौन सा? सूचना प्रौद्योगिकी, मानव संसाधन, ग्राहक सहायता, कॉल सेंटर सेवाएं, कई बार विनिर्माण तथा अभियांत्रिकी भी शामिल है।
यानी जो चीजें हम बाहर से मंगवा रहे हैं या समुद्र के पार जिनको काम में लिया जाता है, ठेके पर दे दिया जाता है, वो सारी चीजें जो है उनमें से कुछ के उदाहरण यहाँ दिए गए हैं। जैसे सूचना प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी जो है, इसके माध्यम से हम कुछ भी चीज की जानकारी जो है या कोई भी किसी भी प्रकार का ज्ञान जो है वो हम उन देशों से मंगवा सकते हैं। जैसे पहले हमारे पीएसएल भी पिछले लेक्चर में हमने देखे, पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, वो भारत नहीं छोड़ा करता था। तो भारत मौसम की जानकारी किससे लेता था? अमेरिका से लेता था, क्योंकि अमेरिका ने पीएसएल भी पहले से ही छोड़ रखे थे। तो ये जो है ये कहलाता है सूचना प्रौद्योगिकी। मानव संसाधन, यानी हमें किसी वस्तु की जरूरत है, जैसे हम ईरान से तेल मंगवाते हैं तो वहां जो तेल हमारा आता है तो वहां के जो डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, बांटने वाले, सप्लाई करने वाले, तो वो गवर्नमेंट ही होती है। तो उस गवर्नमेंट को हमने फिक्स कर लिया कि इतना जो आपकी ये माइंस है इसका जितना भी तेल निकलता है, या फिर इतना लीटर, इतना मिलियन लीटर जो तेल है, जो ऑयल है, पेट्रोल डीजल है, वो हमें चाहिए ही चाहिए। ये हमारा ठेका फिक्स हो गया। क्या फिक्स हो गया? बाह्यस्त्रोतन फिक्स हो गया। अगर ईरान समुद्र के पार होता तो हम इसे अपतरण या ऑफशोरिंग बोलते। समझ में आ गया? तो क्या है संसाधन? क्योंकि दुनिया में जो कुछ भी दिखाई देता है वो क्या है? संसाधन। ग्राहक सहायता, कॉल सेंटर सेवाएं, कई बार विनिर्माण अभियांत्रिकी भी सम्मिलित है। तो ये सारी चीजें जो है मैं आपको बता रहा हूं, एक एक को डिटेल से बताते तो बहुत लंबे लेक्चर हो जाया करते हैं, जो हम करना नहीं चाह रहे हैं। लेकिन आपको ये समझाना मैं चाह रहा हूं कि विदेशों से कोई भी सहायता अगर हम लेते हैं और ठेके के माध्यम से फिक्स तरीके से, ठेके का मतलब फिक्स तरीके से एक बॉन्डिंग बना देते हैं उनको कि ये हमें देना है, ये चीज हमें इस समय तक पहुंचनी चाहिए। अब उसको हम आयात निर्यात भी बोल सकते हैं, उसको इम्पोर्ट एक्सपोर्ट भी बोल सकते हैं, उसको अपतरण कहेंगे अगर समुद्र से, समुद्र से पार है, और ऑफशोरिंग भी कह सकते हैं। बाह्यस्त्रोतन कहेंगे जब देश के अंदर ही ठेका दे दिया जाता है या फिर किसी स्थलीय देश को ठेके दिए जाते हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं। आंकड़ा प्रक्रमण क्या है? सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित एक सेवा जिसे आसानी से एशियाई, पूर्वी यूरोपीय और अफ्रीकी देशों में क्रियान्वित किया जा सकता है। यानी आंकड़े, जैसे मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट देखी हमने एचडीआई की 1990 से जो तैयार हो रही है, यूएनडीपी जो है वो उसे तैयार करता है। अब मानव विकास सूचकांक जो रिपोर्ट है वो समुद्र के पार के देश कर रहे हैं, तो वो अपतरण में आती है, ऑफशोरिंग में आती है। दूसरा, हमने ये जिम्मेदारी उन्होंने खुद ने ली है, लेकिन हमने उनको दे रखी है, इसका वो एक चार्ज भी फिक्स करते हैं। यूएनडीपी जो है जैसे यूएनओ में हम 0.299 प्रतिशत हमारा भारत का योगदान रहता है और आपको जान के खुशी होगी अमेरिका का 35 प्रतिशत रहता है। कितना रहता है? 35 प्रतिशत। तो ये जो यूएनओ को हम शेयरिंग देते हैं, फंड देते हैं, ये हम क्या कर रहे हैं? ये हम समुद्र पार न्यूयॉर्क के मैनहट्टन द्वीप पर जो यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ बना हुआ है हमारा, उनचालीस मंजिल ऊंची बिल्डिंग पर 17 एकड़ जमीन पर डी राफलर जैसे लोगों ने इतनी बड़ी जमीन दान दी थी, उस यूएनओ को हम 0.299 फंड देते हैं, यानी पूरा एक भी नहीं दे रहे हैं, एक का भी पाव भर हिस्सा 25 परसेंट। तो इतना फंड उसको हम दे रहे हैं और वो जो फंड है उसके लिए हमें वो थैंक्स भी बोलता है और दूसरा हमारी मानव विकास रिपोर्ट और जहां भी विश्व में हमें कोई दिक्कत आ जाती है तो हेल्प करता है। एक हमारी ही नहीं, भारत की ही नहीं, संपूर्ण विश्व के एक सौ तिरानवे देशों की क्या करता है, हेल्प करता है। आपको पता है यूएनओ जब बना इक्यावन राष्ट्र थे उसके साथ, पोलैंड इक्यावन राष्ट्र जुड़ा उससे, फिर धीरे धीरे दक्षिण कोरिया जैसे देश जुड़ने की वजह से धीरे धीरे जुड़ते गए और आज एक सौ तिरानवे देश ऐसे हैं जो मैत्री संबंध चाहते हैं। उन्होंने एक साइन और एक एग्रीमेंट कर रखा है। ये जो साइन और एग्रीमेंट है, कई देश समुद्र के अगर पार हैं और साइन कर रखे हैं, समुद्र के पार है तो अपतरण के माध्यम से जुड़ रहे हैं, और समुद्र के पार नहीं होकर स्थलीय सीमा से अगर किसी देश से जुड़ा हुआ क्षेत्र है उनका, तो वो क्या कहलाएगा, बाह्य स्त्रोतन कहलाएगा। अब आप कहेंगे सर ये ठेका कैसे हुआ? ये ठेका इसलिए हुआ कि वो जो रिपोर्ट तैयार करता है कौन, अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर का मैनहट्टन द्वीप पर यूएनओ जो है उसकी एक संस्था एचडीआई रिपोर्ट बनाती है जिसे हम यूएनडीपी कहते हैं। 1990 से तैयार कर रही है। किसके लिए तैयार कर रही है? प्रत्येक देश के लिए। तो वो हमने उसको काम दे रखा है, उसने अपनी इच्छा से लिया है लेकिन उसका वो फंड लेता है, तो ये बाह्य स्त्रोतन कहलाता है। और दे क्या रहा है हमें? आंकड़े दे रहा है। क्या दे रहा है? तो ये कहलाता है आंकड़ा प्रक्रमण है। क्या कहलाता है? तीन चीजें हमारे सामने आई है। पहली चीज बाह्य स्त्रोतन, दूसरा चीज अपतरण जिसे ऑफशोरिंग कहते हैं, और तीसरा आंकड़ा प्रक्रमण का मतलब है आंकड़े देना। क्या देना? आंकड़े। अब आंकड़े सूचना के रूप में हो सकते हैं, हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं। तो लिखा हुआ है सूचना प्रौद्योगिकी से संबंधित एक सेवा है जिसे आसानी से एशियाई, पूर्वी यूरोपीय और अफ्रीकी देशों में क्रियान्वित किया जा रहा है, यानी प्रत्येक कंट्री कर रहा है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। इन देशों में विकसित देशों की अपेक्षा कम पारिश्रमिक, थोड़ा सा तेज बोलते ही गले में खराश सी होने लग जाती है, इसलिए फ्रीज का पानी ना पिए प्लीज। और आपकी इतनी शिकायतें थी तो मैंने कहा क्लास तो लेना बहुत जरूरी है, ठीक है। इन देशों में विकसित देशों की अपेक्षा कम पारिश्रमिक पर अंग्रेजी भाषा में अच्छी निपुणता वाले सूचना प्रौद्योगिकी कुशल कर्मचारी उपलब्ध हो जाते हैं।
अब कुछ चीजें ऐसी होती हैं, जैसे मैंने कहा ना स्टेनो, अब स्टेनो को समझने के लिए स्टेनो ही चाहिए जिसने स्टेनो का डिप्लोमा कर रखा हो, क्योंकि उसकी लैंग्वेज ही क्या है, स्टेनो लैंग्वेज है। अब वो जो लैंग्वेज है स्टेनो, उसको वही समझ सकता है जिसने स्टेनो का क्या कर रखा है, डिप्लोमा, और उसी प्रकार से उसको समझकर वो सोल्व करता है। तो अंग्रेजी में जो निपुण लोग हैं, वो कुशल कर्मचारी जो है वही अंग्रेजी को समझ सकते हैं। इसीलिए हमें हर चीज को लीज पे, ठेके पे देना पड़ता है। हैदराबाद अथवा मनीला में स्थापित एक कंपनी भौगोलिक सूचना तंत्र की तकनीकी पर आधारित परियोजना पर संयुक्त राज्य अमेरिका तथवा अथवा जापान जैसे देशों के लिए काम करती है। देखो कहाँ है ये, कौन सी है? मनीला में, हैदराबाद के, हमारा जो हैदराबाद है जहां से सतीश धवन केंद्र से हम उपग्रह छोड़ा करते हैं, वही हैदराबाद है ये, आंध्र प्रदेश तेलंगाना के क्षेत्र का। मनीला में स्थापित एक कंपनी है, इसके गांव मनीला, मनीला जो गांव है इसका मनीला, वहां पे एक कंपनी है जो किसके लिए काम करती है, संयुक्त राज्य अमेरिका से। मेरे एक दोस्त है सोनू, वो यहाँ बैठे बैठे अमेरिका के बच्चों को पढ़ाते हैं। ये क्या कहलाएगा, समुद्र पार ठेके पे ले रखा है वहां के एजुकेशन को उन्होंने, सिर्फ उन बच्चों के एजुकेशन को, पूरी एजुकेशन को नहीं। तो ये कहलाता है अपतरण और ऑफशोरिंग। काम किसका कर रहे हैं, पढ़ाने का कर रहे हैं, तो सूचना और संचार से जुड़ा हुआ काम है, सेवा सेक्टर है, तो वो ऐसा ही काम कर रहे हैं जैसे हैदराबाद के मनीला में हो रहा है, वही संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए काम हो रहा है, अथवा जापान जैसे देशों के लिए काम करती है। ठीक है, आगे देखिएगा। अंकीय विभाजन क्या है, अंकों का विभाजन। ठीक है, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित विकास से मिलने वाले अवसरों को वितरण पूरे ग्लोब पर असमान रूप से वितरित है। यानी कौन से देश से क्या सूचना मिल रही है, कितना संचार मिल रहा है, ये कोई फिक्स नहीं है। एक देश कम दे रहा है, एक देश ज्यादा दे रहा है, कहीं से हम ज्यादा सूचनाएं प्राप्त कर रहे हैं, कहीं से कम प्राप्त कर रहे हैं, और इन अंकों का हमने विभाजन कर रखा है। क्या कर रखा है, विभाजन कर रखा है। विभाजन ऐसे कर रखा है कि आर्थिक चीजें कितनी दे पा रहा है कोई देश, आर्थिक आंकड़े कितने दे पा रहा है। जैसे एचडीआई मानव विकास रिपोर्ट दे रहा है तो वो आर्थिक आंकड़े से रिलेटेड हुआ। देशों में विस्तृत आर्थिक, राजनीति और सामाजिक भिन्नताएं पाई जाती है। निर्णायक कारक ये है कि कोई देश कितनी शीघ्रता से अपने नागरिकों को सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पहुंचा और उसके साथ उपलब्ध करा सकता है। यानी कौन सा देश कितनी जल्दी सूचना दे सकता है, ये जरूरी है और ये चीज मायना रखती है। तो ये चीज जो है अपतरण पर पूरी तरह से टिकी हुई है। आगे देखिएगा, विकसित देश सामान्य रूप से इस दिशा में आगे बढ़ गए, जबकि विकासशील देश पिछड़ गए, और इसी को अंकीय विभाजक कहा जाता है। देखो दो चीजें आ रही है समझने वाली। अब विकासशील देश पिछड़ गए और विकसित देश इस दिशा में आगे बढ़ गए। कैसे? अब कोई देश विकसित है, कोई देश क्या है, विकसित, तो उसके लिए तो विकसित है क्योंकि उसके पास पूरे संसाधन है। पूरे क्या है? संसाधन है। तो वो सूचना और प्रौद्योगिकी सब में क्या बढ़ जाएगा? आगे बढ़ जाएगा ऑटोमेटिक। दूसरा देश है जो विकासशील है, जो अब तक विकसित हुआ नहीं है, वो पिछड़ जाएगा। क्यों पिछड़ जाएगा? क्योंकि उसके पास संसाधन है नहीं है। अब आप कहेंगे ठेके से ले ले, तो ठेके पे ले लेगा। इसी चीज को तो हम क्या कह रहे हैं? अंकीय विभाजक कह रहे हैं कि एक अंक का विभाजन हो जाता है। इसी प्रकार देशों के भीतर अंकीय विभाजक विद्यमान है। उदाहरण भारत अथवा रूस जैसे विशाल देश में ये अवश्य भावी है कि महानगरीय केंद्रों जैसे निश्चित क्षेत्रों में परिधिस्थ ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में अंकीय विषयों के साथ बेहतर संबंध तथा पहुंच पाई जाती है। क्या कह रहा है? भारत अथवा रूस जैसे विशाल देश में भी अवश्य भावी है कि महानगरीय केंद्र जैसे निश्चित क्षेत्र जो होते हैं वहां ग्रामीणों की पहुंच ज्यादा होती है। किसी देश के गांव मजबूत होते हैं, किसी देश के शहर मजबूत होते हैं। तो गांव जहां मजबूत होते हैं वो देश गांवों से मान बना करता है, और शहर मजबूत होते हैं वो देश शहरों से मान बना करता है। तो यहाँ गांवों की बात अगर की जाएगी तो भारत जैसे क्षेत्र में की जाएगी, क्योंकि जर्मनी जैसे देश है वो शहरों से मान बना करते हैं। अब हम देख रहे हैं शब्दावली को, यानी इस चैप्टर की कुछ शब्दावली जो छूट गई, जो हमने वैसे समझ लिए कि बाह्यस्त्रोतन क्या होता है। इसको अगर पांच शब्दों में लिखा जाए तो इस प्रकार लिखेंगे, स्त्रोतन अथवा ठेका देना। इसका मतलब क्या है? बाह्यस्त्रोतन का मतलब है किसी भी वस्तु को किस पे देना? ठेके पे देना। किस पे देना भाई? ठेके पे। ठेका देना, इसका मतलब क्या है? ठेका देना। सुधारने और लागतों को घटाने के लिए किसी बाहरी अभिकरण को काम सौंपना है। अभिकरण का मतलब यहां क्या है? कंपनी, इसको काम देना है। आगे बात समझ में? बाह्यस्त्रोतन मतलब ठेका देना है। अपतरण ठेका ही दिया जा रहा है, इसमें भी क्या दिया जा रहा है? अपतरण जो है इसमें भी ठेका ही दे रहे हैं हम। क्या दे रहे हैं? ठेका। लेकिन इसमें ठेका किसको दे रहे हैं? इसमें ठेका हम दे रहे हैं वो समुद्र पार स्थान है। कौन सा है? समुद्र पार स्थान। ठीक है, ये दोनों चीजें आपने समझ ली। आगे देखिएगा, नोड क्या है? दो अथवा अधिक मार्गों को संधि स्थल, एक उद्गम बिंदु, एक गंतव्य बिंदु, मार्ग के सहारे कोई बड़ा कस्बा नोड कहलाता है। ये देखो बना हुआ, यानी एक रास्ता इधर से आ रहा है इस प्रकार से, एक रास्ता इधर से आ रहा है इस प्रकार से, और एक रास्ता इधर से आ रहा है इस प्रकार से। यहां ये सारे रास्ते जो मिले हैं, ये स्थान जो है नोड के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? नोड के नाम से। यहां तक बात समझ में आ रही है? अगर हम इसको चार रास्ते अगर मिला दे तो इसको चौराहा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चौराहा। तो कुछ कुछ चौराहा जो है वो चार रास्तों का है और तीन रास्तों का जो होता है उसको नोड कहते हैं। क्या कहते हैं? नोड। ठीक है, समय दूरी, एक मार्ग पर यात्रा करने में लगने वाला समय, एक मार्ग पर जो भी हम यात्रा करते हैं उसमें जो समय लगता है वो क्या कहलाता है? एक मार्ग यात्रा में लगने वाला समय जो है समय दूरी। लागत दूरी, एक यात्रा करते समय क्या खर्चा आया है वो क्या कहलाती है? लागत दूरी। तो ये चीजें हमने देखी, समझी और पढ़ा, एक एक चीज को जाना। तो ये छोटा सा लेक्चर था, मस्त लेक्चर था, लास्ट लेक्चर था, लेकिन गले की खराबी की वजह से, पूरा जोश और जुनून नहीं होने की वजह से हो सकता है थोड़ा सा आपको बोरिंग लगा होगा ये, लेकिन अच्छे से पढ़ने हैं। हम मिलते हैं जल्दी अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।